बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही इजी और टेस्टी कप केक की रेसिपी शेयर करूँगी। तो हम वनीला और चॉकलेट दोनों तरह के कप केक बनाएंगे। पूरी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। वन एंड हाफ कप हम ऑल पर्पस फ्लावर लेंगे, यानी डेढ़ कप हम लेंगे मैदा। One tablespoon baking powder और इस हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को किसी फोक से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम लेंगे दो अंडे। अंडे हमने रूम टेम्परेचर पर लेने हैं, ठंडे नहीं होने चाहिए। और इसे हम हैंडी मिक्सी के साथ अच्छी तरह से बीट कर लेंगे। आप बीटर यूज़ कर सकते हैं, ब्लेंडर यूज़ कर सकते हैं। पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से बीट करेंगे ताकि अंडे अच्छे से फ्लफ़ी हो जाएं। अब इसके अंदर एक कप शुगर का ऐड करेंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से इसके साथ बीट कर लेंगे। आप पिसी हुई चीनी यूज़ करना चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से इसे ब्लेंड कर लेंगे। अब हाफ कप cooking ऑयल का ऐड करेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर one teaspoon vanilla essence add करेंगे और एक मिनट के लिए इसे मिक्स कर लेंगे। अब हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट्स हम ऐड करेंगे और इसको हम छान लेंगे ताकि इसके अंदर से एयर गुजर जाए। इससे कपकेक बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे। तो ये स्टेप आप बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। अब हम इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और मिक्स करते हुए इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है कि इसको हम सिर्फ एक डायरेक्शन में ही मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे, इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। अब इसके अंदर तीन टेबलस्पून दूध ऐड किया है और दूध भी रूम टेम्परेचर पे हमने ऐड किया है, ठंडा नहीं ऐड किया। पेस्ट हमारा रेडी हो चुका है। अब हम लेंगे कपकेक का मोल्ड और उसमें बिछाएंगे हम कपकेक लाइनर्स या cupcake sheet, butter paper. इसे एक दफ़ा हम कर लेंगे ग्रीस अच्छे से ऑयल से। इससे केक जो है वो बटर पेपर्स के साथ नहीं लगता।
इसके बाद हम इसके अंदर कप केक का जो बैटर है वो डालेंगे। कप केक का बैटर जो हम डालेंगे वो सिर्फ हाफ हम डालेंगे इसके अंदर, क्योंकि इसको फुल नहीं भरते कभी भी। तमाम cupcakes जो मोल्ड है हमारे उसके अंदर हम ऐड कर लेंगे सब बैटर को। और अब इसको डेकोरेट करने के लिए मैं थोड़े से स्प्रिंकल्स और बेरीज ड्राई ऐड कर रही हूँ। और ये कप केक हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे ओवन में 180 डिग्रीज़ पर 20 मिनट के लिए बेक करेंगे। प्री हीटेड ओवन है, 180 जो है टेम्परेचर है और 20 मिनट के लिए। अब जो हमारा बैटर है उसके अंदर वन टेबल स्पून भरकर हम कोको पाउडर का ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा जो है चॉकलेट cupcakes का बैटर तैयार हो चुका है। अब हम कपकेक मोल्ड लेंगे सेम मेथड से, इसे करेंगे ग्रीस और उसके बाद इसके अंदर हम बैटर ऐड कर देंगे चॉकलेट cupcakes के लिए। सेम ऊपर से मैं थोड़े से आलमंड एंड नट्स और बेरीज, चॉकलेट चिप और स्प्रिंकल ऐड करूँगी डेकोरेशन के लिए। और इससे भी प्री हीटेड ओवन में 180 डिग्रीज़ पर 20 से 25 मिनट लगते हैं, उस पर हम बेक कर लेंगे। अब जी 20 मिनट गुजर चुके हैं और कप केक को हम चेक कर लेते हैं कि बने हैं कि नहीं। एक टूथपिक लेंगे और उसको हम इसके अंदर इस तरह से करेंगे और ये बिल्कुल साफ़ बाहर आ चुकी है और कप केक हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे, 10 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे और इसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे और बहुत ही फ्लफ़ी और मज़ेदार से कप केक रेडी हुए हैं। सेम हमारे इसी तरह चॉकलेट कप केक भी रेडी हो चुके हैं। cupcakes बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद होते हैं, स्पेशली बच्चे तो बहुत ही पसंद करते हैं। आप उन्हें स्कूल लंच के लिए भी ये cupcakes बनाकर दे सकती हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है। रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, पसंद आती है तो फ्रेंड एंड फैमिली के साथ इस रेसिपी को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे।
और आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरी तरफ़ से आप सबको अल्लाह हाफिज़।